पाकिस्तान पर हमला न कर दे पाकिस्तान के वरिष्ट पत्रकार हामिद मीर ने दावा किया की रात में उन्होंने इसलामावाद के उपर एप 16 विमान उड़ते देखे वाकिया रात 10 बच कर 20 मिनट पर हुआ पाक के वरिष्ट पत्रकार हामिद मीर ने ट्वीट के जरिए ये जानकारी दी मीर ने एक न्यू चैनल से बात करते बताया कि अचानक लराकु विमान हों के यू उरान भढ़ने से लोग दैशत में आगे नीचे कई जगर शादियां चल रही वहां भी लोग बाहर निकल कर शर्कों पर आ गए और आस्मान की और देख अपने आप कयास लगाने लगे मीर के मुताबिक ये वार के आसंका को देखते हुए एक अभ्यास हो सकता है बिमान दिखाई देने के बाद पेशाबर से इसलामाबाद का पेशाबर हाइवे मोटर वे भी बंद कर दिया गया है लडाकु बिमानों ने करीब 3 से 4 चक्कर लगाए ये विमान इसलामाबाद के रियाशी इलाकों में नजर आए हामिद मीर के दावे को पाकिस्तान की एक और पत्रकार जवेरिया सिद्की ने भी पुस्टी की है सिद्की ने इसलामाबाद के उपर एप 16 बिमान उड़ने का दावा करते हुए ये वीडियो ट्वीटर पर पोस्ट किया है हलाकि हम इस वीडियो की पुस्टी नहीं करते हैं गौर्तलब है कि हाल ही में भारत के उरी में हमले हुए थे भात्य सिना ने कहा था कि इस हमले का जवाब सही समय पर दिया जाएगा इसके बाद से ही दोनों देशों में युद्र जैसे तनावपुर्ण हालात बंते देखे जा रहे हैं